में मैं Manisha Tiwari Mishra. आज हम देखेंगे practice questions जो हमने लर्नर्स कैरेक्टरिस्टिक्स के जो टॉपिक किए थे, उसी के अभी हम practice questions देख रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन है, वह प्रक्रिया जिसके द्वारा बच्चे आदतों, कौशलों, मूल्यों तथा अभिप्रेरणा को विकसित करते हैं और जो उन्हें समाज का जिम्मेदार एवं क्रियाशील सदस्य बनाती है, उसे क्या कहा जाता है? ऐसी प्रोसेस है जिसमें बच्चों की हैबिट डेवलप होती है, स्किल्स, वैल्यूज़ एंड मोटिवेशन, और उन्हें रिस्पॉन्सिबल और बहुत ही एक्टिव मेंबर बनाती है सोसाइटी की, तो वो उसे क्या कहा जाता है? विभेदीकरण, डिफ्रेंशिएट, समाजीकरण, सोशलाइजेशन, समावेशन, इंक्लूजन, मुख्य धारा से जोड़ना, ज्वाइनिंग द मेन स्ट्रीम। तो इसका सही आंसर है सोशलाइजेशन, क्योंकि सोशलाइजेशन में ही बच्चे सीखते हैं कि उनका मूल्य क्या है, समाज में एक दूसरे के साथ मिलजुल कर काम कैसे करना है, अभी प्रेरणा उन्हें कैसे मिलती है, कौशल्य का निर्माण होता है। तो ये है समाजीकरण, जहाँ वे सीखते हैं ये सारी चीज़ें। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। बच्चे अनेक घटनाओं के बारे में सहजानुभूत सिद्धांत की संरचना करते हैं। इस पृष्ठभूमि में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो क्वेश्चन को समझते हैं पैसे पहले। Children form an intuitive theory about many events, what should teacher do in this background? तो जब बच्चे अनेक घटनाओं, मतलब जैसे कि कोई घटना देख ली है बच्चे ने, उसके बारे में सहजनाभूत यानी वो चीज़ बड़ी ही ईजी उन्हें लगती है और उसकी संरचना करते हैं, अपने मन में उसके बारे में बनाते हैं, कोई भी चीज़ अगर देख लिए हैं तो। तो इस पृष्ठभूमि में शिक्षक होने के नाते टीचर को क्या करना चाहिए? टीचर को बच्चों को इन विचारों के लिए डांटना चाहिए क्योंकि ये विचार उनके शिक्षण में हस्तक्षेप करते हैं, या फिर संवाद के द्वारा बच्चों को इन अवधारणाओं को चुनौती देनी चाहिए, बच्चों के इन विचारों को खारिज करना चाहिए, बच्चों के विचारों एवं सिद्धांतों को अनदेखा करना चाहिए। तो क्या करेगा एक शिक्षक? तो डांटना तो ऑप्शन है ही नहीं। उसके बाद बच्चों के जो भी विचार उसको खारिज नहीं कर सकते, उन्हें अनदेखा नहीं कर सकते हैं। बच्चों के इन्हीं संरचनाओं को या इनके विचारों को हमें चुनौती देनी है, उनसे और क्वेश्चंस करने होते हैं कि उन्होंने जो अपनी कल्पना की है या संरचना की है वो कहाँ तक सही है और कहाँ तक गलत है, इसका उन्हें संवाद कर कर उन्हें सही और गलत की पहचान करवानी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। थर्ड क्वेश्चन देखिएगा, विकास में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझने के लिए क्या महत्वपूर्ण है? What is important to understand individual differences in development? तो विकास में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को समझने के लिए हमें क्या जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है? वंशागत विशेषताओं के साथ साथ पर्यावरणीय कारकों एवं उनकी पारस्परिक क्रियाओं पर विचार करना। तो वंशागत और उसके जो पर्यावरणीय कारक है, इनमें थोड़ा ये कैसे एक दूसरे से मैच करते हैं, इसके बारे में सोचना। वंशागत विशेषताओं पर विचार करना जो प्रत्येक व्यक्ति को जीवन में विशेष शुरुआत देती है। सिर्फ यहाँ पे वंशागत की बात की गई है। पर्यावरणीय कारकों पर विचार करना जो लोगों को प्रभावित करता है, यहाँ पे सिर्फ पर्यावरण की बात की गई है। शरीर एवं मस्तिष्क की परिपक्वता पर विचार करना, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे वंशागत और पर्यावरण दोनों की बात की गई है, तो आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल भी सही है, जहाँ पे आप देखेंगे कि वंशागत और पर्यावरण दोनों के मिलने से ही हम बच्चों को एक सही चीज़ों को सिखा सकते हैं या बता सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। फोर्थ पॉइंट है, फोर्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म अधिगमकर्ताओं एवं उनकी प्राथमिक विशेषताओं के संबंध में सही है? Which of the following pair is correct regarding learner and their characteristic, यानी बच्चा और उसकी सीखने की जो विशेषताएं हैं, ये, ये जो दोनों जोड़ी है, यानी बच्चा और सीखने की विशेषता, तो इसमें से कौन सा सही है? अवधानात्मक कमी, अवधान अधिगमकर्ता उच्च अभिप्रेरणा लंबे समय तक अवधान बनाए रख सकते हैं। अवधानात्मक कम मतलब कमी है उसके अंदर, फिर फिर भी वह बच्चा अभिप्रेरित रहता है और लंबे समय तक चीज़ों को याद रखता है, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं है। श्रव्य क्षतिग्रस्त अधिग्रम अधिगमकर्ता दृश्य सूचनाओं को समझ नहीं सकता। वो बच्चा श्रव मतलब उसे सिर्फ सुनने में प्रॉब्लम है, तो दृश्य की इसमें बात ही नहीं हो सकती, मतलब दृश्य से उसे क्या प्रॉब्लम हो सकती है। पढ़ने अश पढ़ने अक्षमता अधिगमकर्ता धारा प्रवाह पढ़ने एवं लिखने में कमी, तो ये हो सकता है क्योंकि उसे पढ़ने में अक्षमता है तो धारा प्रवाह तरीके से न पढ़ सकता है न लिख सकता है। जब उसे अक्षर का ज्ञान ही नहीं होगा तो लिखेगा कैसे। सृजनात्मक अधिगमकर्ता अति सक्रिय कार्य को पूरा करने में धीमी गति, धीमी गति नहीं बड़ी तेज गति होती है सृजनात्मक अधिगमकर्ता की, तो थर्ड आपका सही आंसर है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे, ये आपका फिफ्थ क्वेश्चन है। एक शिक्षक को विद्यार्थियों को निर्धारित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए बजाय डैश के। अच्छा, बच्चों को, टीचर को बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए ये एक चीज़ निर्धारित करने के लिए, ना कि उसे वो चीज़ करें, ठीक है। अंक लेने के लिए लक्ष्य, असफल से असफलता से बचने के लिए लक्ष्य, यानी अंक लेने लेने के लिए उन्हें प्रोत्साहित करें, ना कि उन्हें असफलता से बचाने के लिए।
अधिगम लक्ष्य, प्रदर्शन लक्ष्य। अधिगम के लिए उन्हें प्रोत्साहित करना चाहिए, ना कि प्रदर्शन लक्ष्य के लिए। प्रदर्शन लक्ष्य, अधिगम लक्ष्य। अधिगम प्रदर्शन लक्ष्य के लिए उन्हें प्रेरित करना चाहिए और अधिगम लक्ष्य के लिए नहीं। असफलता से बचने के लिए लक्ष्य, अंक लेने के लिए लक्ष्य। असफलता से बचने के लिए उन्हें प्रोत्साहित करना चाहिए और अंक लेने के लिए उन्हें प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। तो इसका सही आंसर आपका सेकंड है, लर्निंग गोल और परफॉर्मेंस टारगेट्स, ठीक है। परफॉर्मेंस टारगेट की तरफ ध्यान ना देकर सबसे ज़्यादा उन्हें लर्निंग गोल पर ध्यान देना चाहिए कि उन्हें किस तरीके से उसे अचीव करना है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। सिक्स्थ आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित रणनीतियों में से कौन सी बच्चों में अर्थ निर्माण को बढ़ावा देगी? तो which of the following strategies will provide meaning building in children? एक रूप एवं मानकीकृत परीक्षण, one form and standardised test. मानकीकृत एक स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट है, जिस जो एक प्रकार का टेस्ट है, उसके हिसाब से बच्चों को अर्थ निर्माण में मदद करेगी, या फिर अन्वेषण एवं परिचर्चा, इन्वेस्टिगेशन एंड डिस्कशन, सूचनाओं का संधारण, स्टोरेज ऑफ इंफॉर्मेशन। तो बहुत सारी चीज़ें बस स्टोरेज करते रहो इन्फॉर्मेशन के तौर पे नहीं। दंडात्मक साधनों का प्रयोग, यूजिंग पनिटिव मीनिंग्स, दंडात्मक का भी उपयोग नहीं करेंगे, सूचनाओं का भी नहीं और मानकीकृत का भी नहीं। तो इसका इन्वेंशन एंड डिस्कशन इसका सही आंसर है कि जब बच्चों को किसी स्ट्रैटेजी से अगर उन्हें आगे बढ़ाना है या बच्चों के अंदर अर्थ का निर्माण कराना है तो उनसे इन्वेस्ट मतलब किसी भी चीज़ की खोजबीन करवाई जाए और उससे उसी बात को लेके डिस्कस किया जाए या उनसे संवाद किया जाए। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। सेवेंथ है आपका क्वेश्चन, जब बच्चे प्राप्त की गई सूचनाओं की व्याख्या करने के लिए अपने अनुभव के आधार पर सोचते हैं उसे डैश कहा जाता है। यानी कि बच्चों के पास जो भी इंफॉर्मेशन है उसे यूज़ करके जब वे नई चीज़ों पे अप्लाई करते हैं और उसी नई चीज़ के हिसाब से वो नई चीज़ों को, नई चीज़ों की व्याख्या करते हैं तो उनके इस सोचने की और इस अनुभव की क्रिया को क्या कहा जाएगा? सृजनात्मक सोच, अमूर्त सोच, मूर्त सोच या प्रतिक्रियावादी। तो सृजनात्मक इसका सही आंसर है, क्योंकि बच्चा पूर्व अनुभव को रिलेट करके नई चीज़ों पे उसका, उसे रिलेट करके कुछ नई चीज़ों पे उसे अप्लाई कर रहा है। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ देखेंगे। एक समस्या सुधारक बच्चा डैश के विचार पर कथनों की सच्चाई या संभावना का मूल्यांकन करता है। यानी कि ऐसा बच्चा जो एक प्रॉब्लम को, एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने में लगा है, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में लगा है और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बच्चा किस चीज़ को यूज़ करेगा, सौंदर्य बोध को यूज़ करेगा, अमूर्त चीज़ों को यूज़ करेगा, तार्किक या सृजनात्मक। तो यहाँ पे सही आंसर है तार्किक, यानी पहले तर्क लगाएगा कि इस चीज़ को सॉल्व कैसे कर सकते हैं, पूर्व अनुभव के बारे में तर्क करेगा, फिर आ, आज प्रेजेंट में क्या हो रहा है या उससे रिलेटेड काम करेगा, अपनी तर्क शक्ति का इस्तेमाल करके उस प्रॉब्लम्स को वो सॉल्व करेगा। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नाइन्थ, प्रतिभाशाली बच्चों के लिए सबसे अच्छे शैक्षिक कार्यक्रम वे होते हैं जो, यानी जो बच्चे बहुत ज़्यादा गिफ्टेड हैं, मतलब the the best educational program for the gifted children are those. Gifted children के लिए सबसे अच्छा एजुकेशनल प्रोग्राम कौन सा हो सकता है? प्रत्यस्मरण के द्वारा ज्ञान की प्रवीणता पर बल देना, emphasizes the proficiency of knowledge through recall, मतलब याद करके, रिकॉल करके, याद करके किसी भी चीज़ को समझना, उन्हें अधिगम के न्यूनतम मानकों तक काम करने को प्रेरित करने के लिए उपहारों और पुरस्कारों का उपयोग करते हैं। Uses gifts and rewards to motivate them to work up to minimum standards of learning. बच्चों को गिफ्ट देकर मोटिवेट करना, ये भी एक रीज़न है बच्चों के अंदर अच्छा प्रोग्राम देने के लिए, गिफ्टेड बच्चों के लिए। उनके चिंतन को प्रेरित कर उन्हें विविध विचारों में व्यस्त रहने के अवसर देना। Allows them to engage in diverse thoughts by uh, stimulating their thinking. उनके आक्रामक व्यवहार को कंट्रोल करना, कंट्रोल देयर एग्रेसिव बिहेवियर. तो यहाँ पे आपका जो सही आंसर आएगा वो आपका थर्ड आएगा। थर्ड क्यों आएगा? क्योंकि जो गिफ्टेड चिल्ड्रन होते हैं वो हमेशा अपने आप को इंगेज करके रखना चाहते हैं, कुछ नई चीज़ों में, नई चीज़ों को सीखने के लिए काफ़ी मोटिवेटेड रहते हैं। तो जब उन्हें इंगेज रखा जाएगा नई नई चीज़ों में, जहाँ पे उसका दिमाग काम करेगा या उनकी सोच अच्छी सोच बनेगी, वह वहाँ पर अपने आप को इंगेज करना चाहते हैं। तो ये गिफ्टेड बच्चों की जो क्वालिटीज़ है वो यहाँ पर अलाउ कर रही है थर्ड ऑप्शन में। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे, टेंथ और ये लास्ट है आपका। यदि कोई यदि कोई शिक्षिका चाहे कि उसके विद्यार्थी समस्या समाधान कौशल्य प्राप्त कर ले तो विद्यार्थियों को ऐसे क्रियाकलापों में लगाना चाहिए जिनमें प्रत्यस्मरण रहना और समझना, यानी याद करके किसी भी चीज़ को समझना, बहुविकल्पीय प्रश्नों वाले स्तरीकृत कार्य पत्रक, यानी बहुत सारे जहाँ पे ऑप्शंस होंगे ऐसे ऑप्शंस वाले उनको देना, क्वेश्चंस देना, ड्रिल और अभ्यास, बस उनसे बार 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 किसी भी चीज़ का प्रैक्टिस करवाते रहना, रटला रटवा लेना, पूछना, तर्क करना और निर्णय लेना। तो सही आंसर आपका फोर्थ है, पूछना, तर्क करना, उसमें तर्क लगाने के लिए उन्हें समय देना है या फिर निर्णय लेना उनसे। तो इस तरीके की जो विद्यार्थी हैं उनकी समस्या समाधान के लिए मुख्य चीज़ें हैं कि तर्क करना और उनसे निर्णय लेना। तो आई होप आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे और अच्छे लगे होंगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। And thank you for watching this video.